Good morning friends, welcome back to your channel MyCute Homegarden. तो आज मैं आपको एक बहुत ही ब्यूटीफुल ऑर्नामेंटल प्लांट dracaena को कटिंग से ग्रो करना सिखाने वाला हूँ। तो जो प्लांट आपको सामने नज़र आ रहा है, इसकी जो हाइट है वो काफ़ी ज़्यादा है, आठ से दस फीट के आसपास की जो हाइट है वो देखने को मिल जाती है इस प्लांट की। dracaena की लगभग एक सौ उन्नीस से ज़्यादा जो वैरायटियाँ हैं वो पाई जाती हैं। तो जिस dracaena plant को मैं आपको कटिंग से ग्रो करना सिखाने वाला हूँ ये है dracaena mahatama. तो इसे कटिंग से ग्रो करते समय हमें किस इन बातों का ध्यान रखना चाहिए, किस तरीके से मिट्टी तैयार करनी चाहिए, कैसे कटिंग को तैयार करना चाहिए, सारी information with update with result आज मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा। तो आप देख सकते हैं कि जो dracaena plant होता है उसके बेस में बहुत सारी जो ब्रांचेज है वो निकल जाती हैं। तो आप देख सकते हैं कि कितनी सारी जो ब्रांचेज हैं वो यहाँ पर निकली हुई है और इन्हीं से जो है वो नया प्लांट जो है वो तैयार किया जा सकता है। तो बेस के यहाँ से एक बात आप ध्यान रखने का कि जो आपको ब्राउन कलर की कटिंग है वो लेनी है, जो ग्रीन कटिंग हो उसको बिल्कुल भी नहीं लेना है, क्योंकि ग्रीन कटिंग जो है वो आसानी से सर्वाइव नहीं कर पाती, लेकिन जो ब्राउन वाली कटिंग होती है वो इजीली सर्वाइव कर जाती है। तो सबसे पहली बात का ये ध्यान रखना ज़रूरी है। तो मैं कुछ कटिंग जो है वो ले लेता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि dracaena plant से जो है वो मैंने कुछ कटिंग जो है वो ले ली है, ये आपको नज़र आ रही होगी, और इनका जो नीचे का स्टेम है वो ब्राउन है। अब मैं इन कटिंग को जो है वो तैयार करूँगा ग्रो करने के लिए। तो आपको बता देता हूँ कि कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जिनको लीफ के साथ ग्रो किया जाता है, मतलब उनकी ब्रांचेस से लीफ को हटाया नहीं जाता। कुछ प्लांट की कटिंग को जो है वो पूरे लीफ हटाकर जो है वो ग्रो किया जाता है। तो आपको बता देता हूँ कि dracaena plant को जो है वो लीफ के साथ ही ग्रो किया जाता है, इसी के साथ ये अच्छे तरीके से जो है वो ग्रो हो सकता है। तो इसके सारे लीफ को जो है आपको रिमूव नहीं करना है, इस चीज़ का ख्याल आपको बिल्कुल रखना है। तो सबसे पहले कटिंग को तैयार करेंगे। देखिए जब मैंने कटिंग ली थी तो प्रोनर नहीं था, तो ऐसे ही मैंने हाथ से तोड़ ली थी। तो सबसे पहले ये जो मोटा सा हिस्सा है इसको प्रॉपरली हटा दिया जाएगा, ये देखिए। और कटिंग का जो साइज़ है वो आप छः से आठ इंच के आसपास का रखिए। बहुत ज़्यादा कटिंग छोटी और बहुत ज़्यादा बड़ी कटिंग लेने की जो ज़रूरत है वो आपको नहीं है, तो इस चीज़ का विशेष ध्यान रखिए। छः से आठ इंच की कटिंग जो है वो बिल्कुल सफिशेंट है। कटिंग को तैयार करें। नीचे के पत्तों को जो है आपको कटिंग से हटा लेना चाहिए, जिसको मैं सोइल के अंदर लगाऊंगा। तो इस चीज़ का विशेष ध्यान आपको रखना चाहिए। ये सभी पत्ते जो हैं आपको रिमूव करने पड़ेंगे जिनको मैं सोइल में डालूंगा। तो मैं भी ऐसा ही कर रहा हूँ, रिमूव कर देता हूँ, लेकिन ऊपर के जितने ही पत्ते हैं उनको आपको बिल्कुल भी रिमूव नहीं करना है, इस चीज़ का विशेष ध्यान रखिएगा। तो ये कटिंग हमारी तैयार हो चुकी है ग्रो होने के लिए। अब हम बात कर लेते हैं सोइल की। तो देखिए आपको बता देता हूँ कि dracaena plant को ग्रो करने के लिए कटिंग से किसी खास तरह की मिट्टी की जो ज़रूरत है वो नहीं पड़ती है। नॉर्मल सॉइल का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन याद रखिए कि मिट्टी जो है वो वेल ड्रेन हो, वेल न्यूट्रिशन हो या ना हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो इसके लिए आप 50% सैंड या बालू का इस्तेमाल और 50% जो है वो गार्डन सॉइल का इस्तेमाल कर सकते हैं। और देखिए कटिंग को आप इसके अंदर लगा दीजिए, करीबन करीबन तीन से चार नोड एरिया जो है वो आपको गमले के अंदर लगा देने हैं, डाल देने हैं सॉरी मिट्टी के अंदर, और कटिंग को अच्छी तरह से बिठा देना है। देखिए आपकी कटिंग जो है वो बिल्कुल भी हिलनी नहीं चाहिए, इस चीज़ का विशेष ध्यान आपको रखना है। कटिंग अगर हिलेगी, लूज रहेगी तो वो आसानी से ग्रो नहीं होगी। तो ये आप देख सकते हैं कि एक कटिंग को मैंने गमले के अंदर जो है वो लगा दिया है और अब ऐसे एक एक करके मैं जो कटिंग है वो गमले के अंदर लगा दूंगा। तो ये तीन कटिंग जो है वो मैंने गमले के अंदर लगा दी है। और कटिंग को गमले में लगाने के बाद आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि इसको जो है वो शेड में रखना है, डायरेक्ट सनलाइट में बिल्कुल भी इसको नहीं रखना है। तो अपनी बालकोनी में रख सकते हैं या तो दूसरे प्लांट हैं उनके नीचे भी रखा जा सकता है, पार्सल शेड भी चल जाएगा। मिट्टी के अंदर ओवर वाटरिंग बिल्कुल भी नहीं करनी है, इस चीज़ का विशेष ध्यान रखना है। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट अपडेट के साथ। तो फ्रेंड्स welcome करता हूं लगभग लगभग 25 से 30 दिन के बाद। 25 से 30 दिन के बाद आप देखेंगे कि जो dracaena plant है उसके अंदर नई नई जो ग्रोथ है वो शुरू हो गई है। और देखिए सभी प्लांट जो है वो हेल्थी है। देखिए नई ग्रोथ है, नए नए पत्ते जो हैं वो इसके अंदर निकलने लगे हैं। देखिए आपको एक बात बताता हूँ कि करीबन सात से दस दिन में ही आपको पता चल जाएगा कि आपकी जो कटिंग है वो सक्सेस रही है या नहीं रही है। वो ग्रीन है तो सक्सेस है, पीली पड़ने लग जाए तो सक्सेस नहीं है, ऑब्वियस सी बात है। तो इसी से आपको पता चल जाएगा कि जो कटिंग है वो आपको चली है या नहीं चली है। तो ये देखिए इसके अंदर मैंने आपको दिखाया कि तीन कटिंग ग्रो की थी, तीनों ही सक्सेस रही हैं, तीनों में अच्छी ग्रोथ जो है वो देखने को मिल रही है। एक प्लांट शुरू में बड़ा था तो उसकी ग्रोथ भी थोड़ी सी ठीक ठाक है दूसरों के मुकाबले में। तो ये देखिए नई नई ग्रोथ एकदम साफ साफ नज़र आ रही है, मैंने आपको दिखाया। और देखिए 25 से 30 दिन के अंदर इसके अंदर एक हेल्थी रूटिंग जो है वो भी डेवलप हो जाती है, तो वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो वीडियो में आपको हमारे साथ जो है वो अंत तक बना रहना पड़ेगा। कितनी रूटिंग हुई है 25 से 30 दिन में, हेल्थी हुई है, अनहेल्थी हुई है, सारी अपडेट मैं आपके साथ जो है वो ज़रूर शेयर करूंगा। तो फिलहाल जो लीफ की ग्रोथ है वो काफ़ी अच्छी चल रही है और एक महीने के बाद आप इसको जो है वो रख सकते हैं बाहर डायरेक्ट सनलाइट में। वैसे आपको बता दूं कि ये जो प्लांट है वो इंडोर और आउटडोर दोनों चल जाता है। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए मैंने आपको बताया कि अब मैं दिखा रहा हूँ आपको कि कितनी रूटिंग इसके हुई है। तो बड़ी सावधानी से निकालूंगा मैं इसको, पहले से ही पानी डाल रखा है। याद रखिएगा कि आपको ये कटिंग जो है वो बिल्कुल भी नहीं निकालनी है, वरना इसको शॉक लग सकता है और आपकी जो मेहनत है वो बेकार हो सकती है। लेकिन आपको दिखाने के लिए कि इसमें रूटिंग हेल्थी हुई है या नहीं हुई है, ये बहुत ज़रूरी होता है। तो आराम से प्यार से निकालेंगे और वापस भी लगाएंगे और वापस तो बिल्कुल एंड पॉइंट से मैंने पकड़ा है और देखिए दिखाता हूँ, ये देखिए तो कितनी हेल्थी रूटिंग जो है वो हमारे dracaena plant के अंदर 25 से 30 दिन में हो जाती है। और देखिए 15 दिन के अंदर ये न्यू लीफ जो है वो ग्रो करना शुरू कर देता है। ये देखिए प्लांट जो है वो हमारा पूरी तरह से तैयार हो चुका है, रूटिंग भी अच्छी है, जो न्यू लीफ है वो भी आने लगी है। तो ओवरऑल हम देखें तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट जो है हमें मिला है और ग्रोथ जो है वो भी हमारी बहुत अच्छी जो है वो dracaena plant की चल रही है। तो ये आपको जो रिजल्ट है वो आपके सामने है। अगर आप इस तरीके से कटिंग को लगाते हैं तो आपकी जो कटिंग है वो पूरी तरह से सक्सेस रहेगी और जैसे जैसे प्लांट बड़ा होगा हाइट भी अच्छी जाएगी और बहुत ही ब्यूटीफुल लगेगा। तो वापस गमले में इस कटिंग को जो है हम लगा देते हैं और देखिए मैंने वापस जो है वो लगा दिया है। जिस कटिंग को मैंने बाहर निकाला था उसको मैं वापस थोड़े दिन के लिए शेड में रख दूंगा, बाकी सभी ग्रो करने शुरू हो जाएंगे। तो उम्मीद करूंगा कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो उसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching my video and we will meet in next video.